Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज की tarot card reading जो है वो कैंडल वैक्स रीडिंग होने जा रही है। और इस रीडिंग में जो फोकस रहेगा वो इस चीज़ पर रहेगा कि अगर आपके पार्टनर आपके साथ हैं या फिर इस समय पर उनका आपके साथ नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है तो वो क्यों आपसे दूर है, क्या बात ऐसी है जो वो आपसे दूर हैं और आपसे कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, और अगर वो आप दोनों के बीच में कांटेक्ट नहीं है, इस समय बात नहीं कर रहे हैं, तो क्या है उनका हाल आपके बिना, कैस कैसी है उनकी लाइफ, क्या उनको आपकी याद आती है कि नहीं, क्या वो चाहते हैं आपसे बात करना, है ना। सारी चीज़ों को देखेंगे। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी tarot card reading का जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। जैसे ही मैं रीडिंग करूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन पहुँच जाए। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ज़रूर आपको प्रेस करना होगा, तभी नोटिफिकेशन मिलेगा। तो अभी बिना देरी लगाए देख लेते हैं उनका हाल आपके बिना या इस समय आपके पार्टनर की जो मन स्थिति है वो आपको लेकर क्या है। ठीक है, सो चलिए देख लेते हैं। जनरल रीडिंग है, टाइमलेस है, नेम जरूर ले लीजिएगा अपने पर्सन का। मैं कैंडल को जला लेती हूँ। कैंडल मैंने यहाँ पर जला ली है। तो सबसे पहले देखेंगे इनकी एनर्जीज। तो यूनिवर्स आपसे विनती है, एंजल्स आपसे प्रार्थना है कि जो भी मेरे व्यूवर्स के, मेरे सब्सक्राइबर्स के पर्सन के दिल में जो कुछ भी है, प्लीज़ आप मेरे सामने लेकर आएँ ताकि मैं उनको बता सकूँ। प्लीज़ गाइड करें। नाम ले लीजिएगा जो भी अपने पर्सन को आप प्यार से बुलाते हो। ओहो, ये इंसान तो आपको ब्लॉक करके बैठा हुआ है, पूरी तरीके से इन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया है डियर गाइस। लेकिन इनकी आंखों में तो मुझे आंसू दिख रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि क्योंकि देखो ना, आप छोटे-छोटे से हार्ट शेप बन रहे हैं और उसमें हार्ट में जो एनर्जीज बन रही है ना, वो ब्रेक वाली बन रही है। मतलब आप ये समझ लो कि आपके पार्टनर की जो एनर्जीज मुझे यहाँ पर मिल रही है वो स्मॉल स्मॉल हार्ट बनते हुए दिख रहे हैं मुझे बहुत तेज़ी से, बट वो हार्ट में ब्रेक आ रहे हैं। तो दिल टूट रहा है इनका आपसे दूर होकर, उदास है ये। इनकी फीलिंग्स, ये बहुत प्यार करते हैं आपसे, ये भी मैं बोलूँगी आपसे, लेकिन इस समय पर जो पर्सन की एनर्जीज है वो रुक रही है।
ये पर्सन ना अपने दिल में बातों को बहुत रखते हैं। ये चीज़ मैं देख रही हूँ कि दिल में ना दबा के रखते हैं। मतलब जैसे क्या है ना कि अभी इस समय मैं एनर्जीज़ को देख रही हूँ कि ये रात रात भर हर टाइम ये आपके बारे में सोचते रहते हैं। इनका मन करता है कि आपसे मिले, आपके साथ जो है वो टाइम बिताएं, है ना। क्योंकि पहले आप पास्ट में मिले होगे ज़रूर, आपने साथ में ज़रूर समय बिताया होगा, तो उन चीज़ों की जो यादें हैं ना, वो यादें मतलब इनको बहुत ज़्यादा, इनको और भी ज़्यादा आपके करीब लेकर आ जाती हैं। ये चीज़ मैं देख रही हूँ। पिछली यादों को जब भी ये याद करते हैं ना, तो और मतलब इनको लगता है कि आपके पास आए, आपसे बात करें। काफ़ी ज़्यादा मतलब मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि इस समय जो पर्सन है ना वो सैड भी हो रहे हैं, भावुक बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इमोशनली बहुत ज़्यादा है। कांटेक्ट आई थिंक काफ़ी टाइम से आप लोग के बीच में नहीं हुआ है, ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। दूर भी है आप लोग, क्या लॉन्ग डिस्टेंस हो या फिर दूरियाँ में ये भी लग रहा है कि आ, ये भी हो सकता है एनर्जीज जो दिख रही है ना कि मतलब काफ़ी टाइम से क्या हो रहा है ना कि इनके और आपके बीच में ना कोई भी कांटेक्ट नहीं है। तो अभी कांटेक्ट नहीं है ना, तो इनकी और इच्छा हो रही है कि आपको देखें, आपसे बात करें, पूछें आपसे कि आपको इनकी याद आती है कि नहीं आती है। बहुत बुरा हाल है इनका नो कांटेक्ट सिचुएशन में। प्रेजेंट सिचुएशन मुझे ऐसा लग रहा है कि इस, ये इंसान जो है ना, जो भी आपके ये पार्टनर है ना, इनकी फीलिंग्स तो आपके लिए, भावनाएं तो ट्रू है, लेकिन कहीं ना कहीं आप दोनों मिल नहीं पा रहे हो या आप दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट्स ज़्यादा हो रही हैं इस टाइम पर, या पीछे कुछ ऐसी बातें हो गई जिससे ना मतलब इन्होंने आपसे बात करना, इग्नोर करना शुरू कर दिया आपको, है ना। आज बड़ा पछता रहे हैं। मुझे आज जो एनर्जीज मिल रही है ना, ये किस पर्सन की एनर्जीज I don't know, मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन ये जो भी पर्सन है ना, इनका प्यार इतना तेज़ी से आपकी तरफ मुझे लग रहा है कि मतलब ये अपने पर ना कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। ये जो हार्ट की इमेज बनती हुई मुझे दिख रही है ना, सब में क्रैक हो रहा है, सब में ब्रेक आ रहा है। मतलब कहीं ना कहीं खुद से हो सकता है कि इन्होंने आपसे बात करना बंद कर दिया हो, खुद से इन्होंने कह दिया हो कि मुझे तुमसे मूव ऑन करना है, मुझे बात नहीं करना है। लेकिन पीछे की स्थिति ना, पीछे की जो स्थिति है ना, वो बहुत ज़्यादा मतलब इनके लिए पेनफुल ज़्यादा हो रही है आई थिंक।
मतलब ऐसा लग रहा है मेरे को कि जैसे कुछ सच जो है ना वो आपसे छुपाया जा रहा है। सच ना बताकर आपको वो बताया जा रहा है जिसको सुनकर आपको बिलीव नहीं हो रहा होगा कि इंसान मेरे से ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है, क्यों अचानक मुझसे दूर चला गया। क्योंकि आपको इनकी जो ट्रू भावनाएं हैं ना, वो ट्रू भावनाएं अपनी नहीं बता रहे हैं। आपकी मैरिज ब्रेक हुई है क्या? आपकी मैरिज ब्रेक हुई है या फिर मैरिज का कोई ड्रीम्स आपका इनके साथ जुड़ा था, इन्होंने प्रॉमिसेस किए थे या कुछ मैरिज को लेकर आपने सपने देखे थे, वो कुछ इनकी साइड से ब्रेक हुए हैं, ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। एक्चुअल में कुछ ऐसी बातें हैं जो ये ना आपसे छुपा रहे हैं, अपनी जो प्योर फीलिंग्स है ना वो हाइड कर रहे हैं। बहुत जल्द वो समय आने वाला है डियर गाइस कि आपको अपनी वो बातें बताएंगे जो इतने टाइम से इनके दिल में ना, मतलब आप ये समझ लो कि किसी बात को जब आ, कहते ना कि आ, क्या वर्ड बोला जाता है कि आ, घड़ा भर जाता है, लाइक क्या होता है वो वर्ड, I don't know, जब पूरा टूट जाता है ना, मतलब आप ये समझ लीजिए कि आपके पर्सन इस समय जो एनर्जीज उनकी मुझे दिख रही है ना, वो एनर्जीज अब पूरी तरीके से ना अब उनके वश में नहीं होगी, वो एनर्जीज टूटेगी। मतलब जो वो छुपाते जा रहे हैं ना, उस गम को सहते जा रहे हैं ना, मतलब आंखों में आंसू हैं इनके आपसे दूरियों की वजह से, नहीं रह सकते ये आपसे दूर। इनका दिल जो है ना वो ब्रेक हो रहा है। आप एक साथ आपने वर्क ज़रूर किया है या आप एक साथ बहुत टाइम आपने बिताया है, हो सकता है कि आप लिव इन में रहे हो, आप एक अच्छे एनर्जीज के आप फ्रेंड्स में हो, है ना, लेकिन इनके साथ जो रिश्ता आपका रहा है ना वो रिलेशनशिप जैसा कोई रिलेशनशिप नहीं। इन्होंने आपको बहुत प्यार किया है। आप लोगों में जो एनर्जीज मैं देख रही हूँ ना, उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग आप हमेशा से आपने यही सोचा है कि हम दोनों जो है ना वो ऑलवेज स्टेबल रहेंगे। ये चीज़ मुझे आपके दिखाई दे रही है पूरा। मतलब आपने आज कभी भी ऐसा सोचा नहीं होगा, क्योंकि आज जो स्थिति मुझे दिख रही है ना उस स्थिति में आप लोग दूर दूर दिख रहे हो, लेकिन कितने ताज्जुब की बात है कि ये भी दूर है, आप भी दूर हो, लेकिन दोनों की सोल कितने पास है आप लोगों की। आपके कोई गिफ्ट्स जो आपने दिए थे या इन्होंने आपको दिए थे, कुछ तो है इनके पास आपका, कुछ तो है जिसको ना अपने सीने से लगा कर रखते हैं ये।
कुछ गिफ्ट्स या कुछ ऐसी मेमोरीज आपकी, कोई टेडी बियर, फ्लावर्स, चॉकलेट्स, ऐसी चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पर जो इन्होंने आपको दी थी या आपने इनको दी थी। इनके पास वो मेमोरीज़ मुझे दिख रही है, वो छोटी छोटी सी मेमोरीज़ है ना, लेकिन आज इनके लिए वो मेमोरीज़ ही जो है वो इनको बहुत मतलब आपकी तरफ अट्रैक्ट कर रही हैं। आप ये समझ लीजिए कि वो छोटे छोटे से आपके गिफ्ट, वो छोटा सा एक प्यार भरा मैसेज जो आपने इनको सेंड किया था, कभी आपने कोई छोटा सा प्यारा सा सॉन्ग इनको सेंड किया था, ऐसी एनर्जीज मुझे आ रही है। हालांकि जनरल रीडिंग है डियर गाइस, I think पता नहीं किसके साथ रेजोनेट कर रही है ये रीडिंग, मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ इसमें मुझे प्यार दिखाई दे रहा है जो आज भी इस इंसान को आपसे है, और यही प्यार यकीन मानिए ये इंसान को आपके करीब लेकर आएगा। लेटर्स बता देती हूँ मैं जो बन रहे हैं यहाँ पर लेटर्स, ए से बन रहा है, एन से बन रहा है आपके पार्टनर का लेटर, एस से बन रहा है, आर से बन रहे हैं, छोटे छोटे हार्ट भी बन रहे हैं, बहुत सारे हार्ट बन रहे हैं। मतलब आपका जो लव था ना वो काफ़ी ज़्यादा आपको वो बहुत ज़्यादा मतलब एक न्यू बिगनिंग, एक न्यू हैप्पीनेस को देकर दिया होगा आपको इस लव ने। मतलब आपके लाइफ में ना जब आपका पार्टनर आया होगा ना, एक ऐसा लगा होगा जैसे कि मतलब बिछड़े हुए, कब के बिछड़े हुए हम आज मिले हैं। के के लेटर दिख रहा है, एन एम सी लेटर्स यहाँ दिख रहे हैं, पी लेटर्स हो सकते हैं, डी हो सकता है आपके पर्सन का, ठीक है। ए मेरे को बहुत दिख रहा है, आई, आई से किसका नेम हो सकता है, I don't know. अच्छा, इनकी जो एनर्जीज बन रही है ना, उस एनर्जीज के अकॉर्डिंग मुझे तो जो इमेज भी दिख रही है ना यहाँ पर, उससे लग रहा है कि मतलब अपने आप के ऊपर ना, खुद के ऊपर कंट्रोल रखना इनके बस की बात नहीं है, क्योंकि आपसे ये इन्होंने इतना प्यार किया है ना, वो प्यार अब जब दूर हो गए हो ना आप, तब इनको वो प्यार की वैल्यू समझ में आ रही है जिसकी इन्होंने एक टाइम ऐसा हो गया था जिस प्यार की इन्होंने कदर नहीं की थी, है ना। जिस चीज़ के लिए ये पीछे आपके पीछे ना एकदम दीवानों की तरह भागते थे, वो चीज़ें एक टाइम के बाद ऐसी हो गई कि जब आप सामने भी आने लगे ना तो इनको इम्पोर्टेंस ख़त्म हो गई। और आज जब नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है ना, इतने टाइम से आपने एक दूसरे को नहीं मिले हो, बैठे हो, बात नहीं किया, तो वही सारी चीज़ें यकीन मानिएगा दोबारा से इनकी जो है ना बॉर्न हो गई।
मिलने की इच्छा, देखने की इच्छा, बात करने की इच्छा, आवाज़ सुनने को चाहते हैं कि आवाज़ सुने आपकी। काफ़ी टाइम से आवाज़ भी नहीं सुनी है आप लोगों ने एक दूसरे की। आपकी फीलिंग्स देखती हूँ, चलिए। आप तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप तो मतलब हर टाइम अपने पर्सन के बारे में ही सोचते हुए निकाल देते हो। आप ना पास्ट की यादों को, जब भी पास्ट की यादें आती है ना तो आपके फेस पर एक प्यारी सी स्माइल होती है, लेकिन जब आप प्रेजेंट सिचुएशन में आते हो ना, आप सैड हो जाते हो, क्योंकि आपको लगता है कि मेरा पास्ट बहुत प्यारा था, इनके साथ आपका जो पास्ट था ना, उस पास्ट के पास्ट को याद करके आज आप जी रहे हो, ऐसा लग रहा है। आपको ऐसा लग रहा है एनर्जीज को देखकर कि आज ये इंसान ऐसा कैसे हो गया जिसने मुझसे बात करना बंद कर दिया, मुझे मैसेजेस करना बंद कर दिया, कितना बदल गया है ये पर्सन, क्यों क्यों ऐसा हो गया ये पार्टनर। यकीन मानिए कि ये इंसान, सच बता रही हूँ, एनर्जीज जब मैं दोनों की एनर्जीज देख रही हूँ ना, आपकी एनर्जीज, तो आपको आज बिल्कुल भरोसा नहीं है इस इंसान के ऊपर। लेकिन अगर मैं इनकी एनर्जीज़ को देख रही हूँ तो मुझे रोना आ रहा है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हो। आज इतनी दूरियाँ हो गई ना, दूर हो ना आप, दूरियों में क्या होता है ना कि गलतफहमियाँ ज़्यादा बढ़ जाती हैं, और जिस तरीके का इनका चीज़ें हैं जो छुपा रहे हैं, ये हाइड कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स शेयर नहीं कर रहे हैं, उससे कहीं ना कहीं और दूरियाँ हो रही हैं। आज भी मतलब एनर्जीज यहाँ पर जो मेरे को दिख रही है उसमें कहीं ना कहीं अगर आप इनकी लाइफ में आ जाओ या आपकी लाइफ में आ जाए तो एक न्यू बिगनिंग आपकी स्टार्ट हो सकती है, ऐसी चीज़ें दिख रही हैं मेरे को। इनके साथ आपका रिश्ता एक बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज में आ रहा है। एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप यहाँ पर दिख रहा है मुझे, किसका हो सकता है, वन साइड सिंगल मैरिड हो सकते हो आप, बहुत दूर रह रहे हो आप एक दूसरे से। आज मुझे यहाँ पर जो एनर्जीज मिल रही है, आप हो सकता है कि आप किसी ऐसी कंट्री में, किसी ऐसी जगह पर हो जहाँ पर आप बिल्कुल अकेले हो रहे हो आज। मतलब सब कुछ है आपके पास, हर चीज़ अच्छी जगह है आपके पास, आपके पास फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है मेरी बात हर किसी के साथ रेजोनेट हो, फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ है, लेकिन आपके पार्टनर जिसने आपसे इतना प्यार किया था, आज वो नहीं है आपके पास, तो आपको सब कुछ बेकार लग रहा है, अधूरा लग रहा है उसके बिना। ऐसी एनर्जीज मुझे आपकी आ रही है। आज आप अपनी ज़िंदगी में सब कुछ होते हुए भी आप ये सोच रहे हो कि क्या होगा इस रिलेशनशिप का, क्या होगा लाइफ, मतलब एक उम्मीद उम्मीद नहीं आप रख पा रहे हो। मैं आपसे बोलना चाहूँगी आप उम्मीद रखें, आपका पार्टनर की एनर्जीज यहाँ पर बहुत पॉजिटिव है आपके लिए।
ये आप जितना आप दुखी है ना, सैड है ना, उनकी यादों की वजह से उनका याद करो, सेम सिचुएशन उनकी मेरे को यहाँ पर दिख रही है आपके पर्सन की। मेरे को आपके पर्सन आपके बिना एकदम दुखी दिख रहे हैं। ब्लॉक किया हुआ है इन्होंने आपको I think, या बात नहीं की है, लेकिन हर घड़ी हर टाइम इसको इंसान को आपका एहसास होता है। कुछ चीज़ें हैं, हाँ ये ज़रूर बोलूँगी, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इतनी ज़्यादा आपसे हाइड की जा रही हैं जिसकी वजह से आप लोग के बीच में ना मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है गाइस, मिसअंडरस्टैंडिंग। वो चीज़ें इन्हें खुल के बता देनी चाहिए थी I think आपको। अभी टैरो कार्ड से देख लेते हैं एनर्जीज़ को, बाकी के एनर्जीज़ को टैरो कार्ड से रीड करेंगे क्योंकि इसमें एनर्जीज़ इतनी ही आ रही हैं, ठीक है। तो ज़बरदस्ती से हम एनर्जीज़ को रीड नहीं कर सकते, मेरी मजबूरी है। अभी टैरो कार्ड को लेकर आती हूँ, उनसे देखते हैं एंजल मैसेजेस से कि क्या होगा आगे। कीप पेशेंस। तो टैरो कार्ड मेरे हाथ में है और टैरो कार्ड जब हाथ में होते हैं तभी मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए प्रेयर करती हूँ डियर गाइस। मैं जब भी मेरे टैरो कार्ड मेरे हाथ में होते हैं, मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए कि जो भी मुझे सब्सक्राइब करते हैं, ऑलरेडी जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, यूनिवर्स प्लीज़ आप अपनी कृपा उनके ऊपर फैला दो। और ये लीजिए, देखिए मैं प्रेयर करूं और ऐसा नहीं हो सकता कि यूनिवर्स मुझे ना सुने। देखिए सन का कार्ड, ये सन का कार्ड आपकी लाइफ में ना एक बहुत अच्छी एनर्जीज को लेकर आएगा। अगर आपको मेरी रीडिंग मिल गई है डियर गाइस और आप मेरी रीडिंग अचानक से मिली या फिर आप मेरी रीडिंग को देख रहे हो, डेफिनेटली एनर्जीज आपके लिए है, क्योंकि ये जो कार्ड है ना, ये कार्ड आपके प्यार को आपकी तरफ लेकर आएगा। ये कार्ड जो है ना आपकी लाइफ में एक पॉजिटिव एनर्जीज को भर देगा। ऐसी मुझे यहाँ पर एनर्जीज मिल रही है, क्योंकि जब हम मैंने बोला कि मैं अब टैरो कार्ड से देखती हूँ कि क्या होगा आगे, तब सबसे पहले सन का कार्ड आया। सन का कार्ड सूर्य भगवान की कृपा जिसके ऊपर हो, उस सब मतलब कहते हैं ना कि सूर्य भगवान की कृपा हो, अंधकार तो अपने आप ही ऑलरेडी ख़त्म हो जाएगा, अंधकार तो मिट जाएगा जब सूर्य देवता होंगे, है ना, सूर्य देवता की कृपा होगी। अभी दूसरे कार्ड है स्ट्रेंथ का, बहुत ही प्यारी एनर्जीज आ रही है, नाइट ऑफ कप्स की है। तो देखो जो दूरियां हैं ना आपकी, जो दूरियां हैं आपकी, वही दूरियां आपको ना एकदम से नज़दीक लेकर आएंगी। क्योंकि ऐसा क्यों बोल रही हूँ मैं, क्योंकि जो पार्टनर है ना उनकी एनर्जीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जीज़ बॉर्न हो रही हैं। क्या होता है कि हमारी खुद की एनर्जीज़, क्या होता है ना कि जब बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है या साइकिल्स होते हैं तो बैड साइकिल्स क्लोज़ होने लगते हैं। जब बैड साइकिल क्लोज़ होते हैं तो उसके साथ साथ एनर्जीज़, स्टक एनर्जीज़ भी जो है वो क्लोज़ हो जाती हैं। देन हम उस समय क्या सोचते हैं कि लाइफ में अब कभी क्यों नहीं पहले जैसा हो रहा, लाइक ऐसी क्यों नहीं हो रही एनर्जी। तो आप ये समझ लीजिए कि निगेटिव एनर्जीज या निगेटिव साइकिल्स क्लोज होकर आपके लाइफ में एक न्यू चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, न्यू एनर्जीज स्टार्ट हो रही है। तो आपका जो पुराना पर्सन है वो आपकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग उसके दिल में एक्चुअली क्या है ना कि प्यार है, आपके लिए। तो जब ईश्वर, जब यूनिवर्स ये देखते हैं कि कौन किसके लायक है, किसको क्या देना चाहिए, या फिर आपका प्यार या आप उससे कितना प्यार करते हो, तब यूनिवर्स खुद उन चीज़ों को आपके पास ले आते हैं। तो सेम आपके साथ यही चीज़ें होने वाली हैं कि जो आपका प्यार है ना, वो आपकी लाइफ में एकदम से मतलब यहाँ पर पॉजिटिव एनर्जीज को बता रहा है, शो कर रहा है। तो यहाँ पर राशियाँ जो बन रही हैं, मेष राशि बन रही है सबसे पहले, और Capricorn, Taurus, Gemini and Libra की एनर्जीज यहाँ पर दिख रही है। स्कॉर्पियो, पाइसेस हो सकते हैं आपके पार्टनर। तो रोल से भी एनर्जीज़ को चेक करूँगी मैं, लेकिन आज की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मैं आपसे इतना कहना चाहती हूँ कि जो आपके पार्टनर है, भले ही नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है ये इंसान, लेकिन इसकी लाइफ में इसकी लाइफ में आपकी बहुत कमी है और ये जो पर्सन है विदाउट you dear guys बिल्कुल अकेले हैं, एकदम अकेले। तो रूल से देखते हैं क्या है आप लोगों का फ्यूचर। तो यूनिवर्स से प्रेयर प्रेयर करूंगी अगेन कि जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो भी सब्सक्राइबर्स लोग हैं, व्यूवर्स हैं, उनका रियूनियन हो जाए। सो यहाँ पर देखती हूँ मैं रूल्स क्या कहते हैं। देखिए रूल्स की एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जो जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ, जितनी मुझे वाइब्रेशन मिल रही है, आपके लाइफ में एक पॉजिटिव एनर्जीज आपके पर्सन की तरफ से आती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, मतलब एक तरीके से आप ये सोच सकते हो कि जो उम्मीदें आपने ख़त्म कर दी हैं, क्योंकि ये इंसान आज मुझे थोड़ा मजबूर भी दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि इनकी लाइफ में वो हैप्पीनेस नहीं है जिस हैप्पीनेस के असल हकदार है ये। प्यार की कमी है इनके लाइफ में। आपसे ना इन्हें प्यार मिलता था, तभी ये आज आपकी तरफ भाग रहे हैं। आप ये समझ लो कि आपने इनको इतना प्यार दिया है ना, इतना प्यार दिया है ना, वो प्यार की इन्हें आज ज़रूरत है। हर किसी इंसान को एक अच्छे प्यार की, एक अच्छे इंसान की ज़रूरत होती है, है ना। तो आपके पार्टनर को आपकी ज़रूरत है, आपके प्यार की ज़रूरत है, जो कि मुझे यहाँ पर दिख रही है। रूल्स यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो रिलेशनशिप है आपका, वो मुझे एक होते हुए आप दोनों का दिखाई दे रहा है। एक अच्छी एनर्जीज यहाँ पर मुझे टैरो कार्ड में आ रही है। हालांकि जब मैंने कैंडल वैक्स रीडिंग की थी तो उसमें मुझे ज़्यादातर जो एनर्जीज मिली थी उसमें यही मिला था कि जो आपका पार्टनर है, जिसके लिए आप रीडिंग देख रहे हो, वो भले ही उसने बहुत सारी चीज़ें उसके और आपके बीच में डिस्टर्ब हुई, लेकिन आज वो उसे अपनी जो गलतियां हैं, जो उसने दुनिया बढ़ाई या जो चीज़ों को नहीं अंडरस्टैंड किया, उसका उनको बहुत ज़्यादा मतलब एक पेनफुल एनर्जीज है, बहुत ज़्यादा पछतावा है। तो ये चीज़ दिखाई दे रही है। So I hope so connect की होगी मेरी ये tarot card reading. कितना कनेक्ट किया है वो ज़रूर बताइएगा। पर्सनली tarot card reading के लिए, गाइडेंस के लिए वीडियो पर ही नंबर है, वहाँ से लेकर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरी टीम आपको अपॉइंटमेंट दे देगी। And take care, bye bye.